तो हमारा आज का चैप्टर है Rights. Rights का मतलब होता है हक, ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਇੱਥੇ ਰੱਖ। तो राइट क्या है? A right is essentially an entitlement of a or a justified claim. Underline one marker. Right क्या होता है? एक आपका एंटाइटलमेंट है जो आपको मिलना ही चाहिए, एक जस्टिफाइड क्लेम, न्यायपूर्वक ये चीज आपकी है, आप इसके ऊपर हक जमा सकते हो। It denotes what we are entitled to as citizen, कि एज अ नागरिक ऑफ अ कंट्री हमें क्या मिलना चाहिए, एज इंडिविजुअल और एज ह्यूमन बींग्स हमें क्या क्या मिलना चाहिए। ठीक है, इट इज समथिंग, ये ऐसी एक चीज है जिसको हम कंसिडर करते हैं कि ये हमारी है, ये हमारी ही है, it belongs to us. Something जो हर सोसाइटी को मानना पड़ेगा, जिसको समाज में मानना पड़ेगा कि हाँ पूनम का ये हक है, ओजस्वी का ये हक है। ये एक लेजिटिमेट क्लेम होता है और इसको हर किसी को इसकी कदर करनी पड़ेगी। इसका मतलब ये नहीं कि आप जो भी चाहो मांगो और हर चीज को अपना राइट मान के बैठ जाओ, नहीं। जो चीज जस्टिफाइड है, जो न्यायपूर्वक सही है, वही आपका हक बनेगी। ये नहीं कि हर जो चीज आप चाहोगे वो आपका हक बन जाएगी। Everything is which is desirable is not a right. इतना क्लियर हुआ? ये बात समझ में आई? I may want to wear a mini skirt to the school rather than wearing the school uniform. Is this a correct right or incorrect? क्या मुझे इनकरेक्ट? ठीक है। I want to party with my friends, ठीक है, and I may, may want to stay out late at night, but this doesn't mean I have the right to dress in any way I like at school or return home whenever I choose to do so. सुबह के चार बजे घूम घाम के आओगे, मम्मी पापा क्या बोलेंगे? तुम बोल के गई थी मम्मी छह बजे छह बजे तक आ जाऊँगी और तुम सुबह चार बजे आई हो घर में, फोन ऑफ कर लिया, क्या होगा? वहीं रहना पड़ेगा। मेरी मम्मी तो मेरे को झाड़ू चप्पल पता नहीं किस किस से सूत देती, ठीक है ना। तो ये बहुत फर्क होता है हमें क्या चाहिए और हमें क्या मिलेगा। वो एक कोट भी होता है ना, what I want and what I deserve, वही वाली बात है। तो what can be designated as right. तो बहुत फर्क होता है आप जो चाहते हैं और आपको जो मिलना चाहिए उन दोनों के अंदर। Rights are primarily those claims that I along with others, यहाँ पर जितना भी आई लिखा है उसको वही कर देना, ठीक है। एक सेकंड है। तो Rights आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को मेंटेन करते हैं, आपकी डिग्निटी को मेंटेन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपका जीने, आपका कमाने का हक आपसे छीन लूँ तो आप कभी भी अच्छे से कमा नहीं पाएँगे, और कमा नहीं पाएँगे तो एक इज्जतदार जिंदगी नहीं जी पाएँगे। एक सेकेंड होल्ड करना। ये।
Being gainfully employed with a given person economic independence, अगर आपको कमाने का हक मिलता है तो आपको इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस मिलती है, एक कमाने की इंडिपेंडेंस मिलती है तो आप चूज कर सकते हो आपको क्या पढ़ना है, क्या लाइफ में चाहिए, क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए, जिससे आपका सेल्फ रिस्पेक्ट, आपका फ्रीडम बढ़ेगा। इसलिए जो हमारे हक होते हैं वो हमें अपॉर्चुनिटी देते हैं to be creative, to be original, to lead our life the way we want to. But freedom of expression is also important for the democratic government since it allows for the free expression of beliefs. It would be important for all the human beings. बस यही बोला गया है कि आपके हक जो हैं आपको जीने का एक जरिया देते हैं। Next paragraph, another ground for which rights have been claimed as they are necessary for our well-being. They help individuals to develop their talents and skill. A right to take the right to the education, a right like the right to education, for instance, help us to develop our capacity to reason, give us useful skills. और राइट्स इसलिए भी मिलना चाहिए क्योंकि हमारे जीवन को ढंग से चलाने के लिए भी कानून, हकों का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि हमारे देश में राइट टू एजुकेशन नहीं है, हर बच्चे को पढ़ने का हक नहीं दिया जाएगा, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ नहीं पाएँगे, अपने फ्यूचर को बेटर नहीं बना पाएँगे और आगे अपनी कभी कमाइयाँ अच्छी नहीं कर पाएँगे, तो उनके जो जीवन की वैल्यू है, उनकी लाइफ की जो वैल्यू है वो नीचे हो जाएगी। तो अगर आपको राइट्स जो है सबसे पहले इज्जत बनाए रखने के लिए चाहिए, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट बनाए रखने के लिए चाहिए। दूसरा, आपकी राइट्स आपको अपने जीवन को वेलबींग के लिए भी, अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए भी चाहिए। तो it's not just about self respect, it's about making your life better in a much better way. ठीक है, आप पढ़ाई करके, अगर आपको पढ़ने का हक नहीं होगा तो आप आगे बढ़ोगे कैसे? अगर आपको जो है इक्वालिटी का हक नहीं होगा कि मेरे को जो है किसी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं फेस करना है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, तो मैं समाज में आगे कैसे बढ़ूंगा? तो आपके सामाजिक वेलबींग के लिए, इकोनॉमिक वेलबींग के लिए, पॉलिटिकल वेलबींग के लिए भी आपका जो है राइट्स होना बहुत ज़रूरी होता है। However, if an activity is injurious to our health and well-being, it cannot be claimed as right. पर अगर आप बोलो कि हाँ जी मुझे तो सी-, सिगरेट पीने का हक मिलना चाहिए, मैं सिगरेट पीना चाहता हूँ, मुझे राइट चाहिए इसका, बट वो चीज़ आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक है। आप कहते हो कि मैं बिना मास्क लगाए मार्केट में घूमना चाहता हूँ, ये मेरा राइट होना चाहिए बिना मास्क लगाए घूमना, पर ये आपकी वेलबींग के अगेंस्ट है, हो सकता है आपको कोरोना वायरस हो जाए, इसलिए आपका जो मास्क लगाए बिना घूमने का जो हक था वो छीन लिया गया है। समझ आया? समझ आया? सो, तो कई बार कुछ दवाइयाँ, कुछ ड्रग्स, तंबाकू, सिगरेट्स मना करी जाती हैं कि आप लोग इन चिप्स का सेवन नहीं करेंगे क्योंकि ये आपकी हेल्थ को भी ख़राब करता है, आपके रिश्तेदारों के साथ आपके रिलेशन को भी ख़राब करता है। तो ये जो है कई बार आपके बिहेवियर पैटर्न्स को भी ख़राब कर देता है कि कई बार इतनी तलब हो जाती है इन चीज़ों की कि आप अलग सा और सा बिहेव करने लग जाते हैं, डेंजरस हो जाते हैं। तो ऐसी चीज़ों को आपका हक का पार्ट नहीं बनाया जाएगा कि जाओ अभी सुट्टे मारो, नहीं। समझ में आया?
Is that clear? Where do rights come from? ये Rights की बातें कहाँ से उठी? अब हम ये पढ़ेंगे, यहाँ से भी आपको क्वेश्चन आ जाएगा नेचुरल राइट और ह्यूमन राइट का, वो हम रीड करेंगे। सिफत रीड। तो सत्रहवां और अठारहवीं शताब्दी के अंदर seventeen and eighteen century, that is sixteen hundred something and seventeen hundred something के अंदर बहुत सारे पॉलिटिकल थियोरिस्ट थे। उन्होंने बोला कि इंसान कुछ हकों के साथ पैदा होता है और भगवान ने उसको ये हक दिए हैं। तो these rights are given to us by nature और गॉड। गॉड जी हमारे ईश्वर ने हमें कुछ हक दिए हैं और इनको नेचुरल लॉ बोला जाता है। फिफ्थ लाइन में लिखा हुआ है कि natural rights of human being क्या हैं, जो उसे भगवान ने हक दिए हैं वो कौन कौन से हक हैं? लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी। ये वन मार्कर में क्वेश्चन आ जाएगा। जीने का हक, आज़ादी का हक और अपना प्रॉपर्टी का हक दिया हुआ है भगवान ने। इनको बेसिक राइट भी बोला जाता है, इनको नेचुरल राइट भी बोला जाता है कि हर इंसान जो है इन हकों के साथ पैदा होता है। समझ में आया? तो ये जो नोशन था नेचुरल राइट का, rights given by the God, ये लोग यूज करते थे। और सत्रहवां और अठारहवीं शताब्दी एक ऐसा समय है जब बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज ने अपने आप को आज़ाद करवाया था राजा के रूल से। तो उन्होंने राजाओं को हटाने के लिए ये स्टेटमेंट दिया था कि हमारी आज़ादी, हमारी ज़िंदगी और हमारी प्रॉपर्टी हमारा हक है, ये आप राजा लोग डिसाइड नहीं करोगे। तो उस टाइम पे पॉलिटिकल अपहीवल के लिए ये Rights की बात करी गई थी सिक्सटीन, सेवनटीन एंड एटीन सेंचुरी में। Is that clear so far? आजकल जो है ये पुराने टर्म्स में सेवनटीन एटीन सेंचुरी में नेचुरल Rights की बात हुई, बट अब रीसेंट टर्म में, रीसेंट टाइम में दैट इज आपका सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद खास करके ह्यूमन Rights की बात हुई। ह्यूमन Rights की बात सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इसलिए हुई थी क्योंकि हमारे जो हिटलर भाई साहब थे नाजिज्म, उन्होंने होलोकॉस्ट करवाया था। होलोकॉस्ट के अंदर जो है उन्होंने बहुत सारे ज्यूज को मरवा दिया था। उन सब के तहत ये ह्यूमन Rights की बात हुई क्या किसी इंसान को आप इसलिए मार दें क्योंकि वो एक सर्टेन रेस का है, सर्टेन कास्ट का है, सर्टेन रिलीजन का है। और फिर हमारा ये बात दोबारा उठी थी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बंटवारे पे, जहाँ पे बहुत सारे हिंदुस्तानियों ने मुसलमानों को मारा था और बहुत सारे मुसलमानों ने हिंदुओं को मारा था। तो इसके ऊपर ये ह्यूमन Rights के कॉन्सेप्ट उठे थे, क्या आप किसी को भी बस मार दोगे? तो ह्यूमन Rights की बात आई थी कि ह्यूमन Rights जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मोर देन आपका नेचुरल Rights से भी ज़्यादा, क्योंकि कुछ हक हर इंसान को मिलना चाहिए। और क्यों मिलना चाहिए? क्योंकि वो इंसान है। Rights जो हैं एक गारंटी की तरह आजकल देखे जा रहे हैं ह्यूमन Rights, और हर किसी को ये पाने का हक है ताकि उसकी एक जीवन जो है मिनिमल गुड लाइफ उसकी बन सके। एंड ह्यूमन Rights क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हर कोई ह्यूमन बीइंग नहीं होता। There are many organism on this planet, but there are human beings and humans are entitled to certain rights which are called human rights. As a human being आप यूनिक हो, आप इक्वली वैल्यूएबल हो। एक अफ्रीका में बैठा काला बंदा सात फुट का उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना जो है हरिनगर में बैठा या सुभाष नगर में बैठा ओजस्वी है, है ना ओजस्वी?
Every life is important, every person is important. This means that all the person are equal and no one is born to serve others. आप किसी को सिर्फ वो काला है, वो मोटा है, अपना गुलाम नहीं बना सकते, आप बुल्ली नहीं कर सकते, जो हम लोग सबसे ज्यादा कॉमनली करते हैं बुल्ली। हम में हर किसी के अंदर कुछ इंट्रिंसिक वैल्यू होती है, इंटरनल वैल्यू होती है, और हर किसी को जो है, हर किसी के अंदर एक अलग सी चीज़ होती है, हर किसी के अंदर एक अलग सी एबिलिटी होती है कुछ करने की। ठीक है, अंशिका पढ़ाई में बहुत अच्छी है, ठीक है, आपका जो है उसका पढ़ाई की तरफ रुझान ज़्यादा है। वहीं पे ओजस्वी जो है वो अपना कराटे में, जो हर बच्चा नहीं कर पाता, वो उस फील्ड के अंदर जा रहा है। सिफत की अपनी एक क्रिएटिव लेवल है। तो हर किसी का जो है अपने अपनी एक एबिलिटी होती है जिसके अंदर वो अच्छा होता है, और हर किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए कि वो आगे जाएँ और अपने पोटेंशियल को रीच करें। ये जो है फ्री एंड इक्वल सेल्फ का जो कॉन्सेप्ट है ये आजकल बहुत फेमस होता जा रहा है, जिसमें बोला गया है कि हम रेस के आधार पे, जात के आधार पे, धर्म के आधार पे, जेंडर के आधार पे जो आपका इनइक्वालिटीज करते आए हैं ये सब हमें साइड करनी होगी। यूनाइटेड नेशंस ने एक universal declaration on human rights निकाला है, जहाँ पे हर इंसान को पूरी दुनिया में कुछ हक मिलने चाहिए ताकि वो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ जीवन यापन कर सके। कोई दिक्कत आई? ऐसा लगा पॉलिटिक्स साइंस, Political Science के स्टूडेंट्स हो? नेचुरल राइट केवल तीन राइट है, life, liberty and property. Human rights में होता है नो डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, नो आपका जेंडर बायस, किसी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, कोई इल ट्रीटमेंट नहीं होगा, कोई आपके ऊपर हाथ नहीं उठाएगा, कोई आपको जो है जेनोसाइड नहीं करेगा। जेनोसाइड मतलब कि आपको धर्म का होने की वजह से नहीं मारेगा, ठीक है। आपको जो है freedom to speech, freedom of expression, freedom of religion दिया जाएगा। ये सब आपके ह्यूमन Rights हैं। समझ आया? ठीक है, नेक्स्ट टू पैराग्राफ पढ़ो अंशिका। सो ये ह्यूमन Rights का जो कॉन्सेप्ट है, it has been used by oppressed people all over the world to challenge the laws which segregate them. तो ये जो ह्यूमन Rights की बातें हुई, डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन Rights आया, ये अलग-अलग देशों के लोगों ने सुना और अपनी सोसाइटी को बेटर बनाने के लिए, अपने देश को बेटर बनाने के लिए इन Rights का सहारा लिया, इनके ऊपर नारेबाजी करी। पर आज भी बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं, बहुत सारी ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जिनको इक्वल हक नहीं मिल रहे, जिनके साथ इल ट्रीटमेंट आज भी हो रहा है। In fact, it is through the struggle of group that have felt excluded that have interpretation of existing rights some have been altered. तो कई लोगों के लिए बहुत फायदा हुआ है समाज में, पर आज भी बहुत सारे लोग हैं, ऐसे बहुत सारी कम्युनिटीज हैं जो आज भी बराबरी नहीं पा पा रही। The list of human right which have people have claimed has expanded over the years. Over the year लोगों के हक बढ़ गए हैं। फॉर इंस्टेंसेस, लोग आजकल एनवायरनमेंट को लेके बहुत कॉन्शियस हो गए हैं, तो पटाखे जलाने में बैन हो रहा है, ठीक है, clean water, clean air, clean sustainable development, ऐसे शब्द आप लोग सुनते होंगे डेली बेसिस पे। सुना है कभी सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्ड?
सस्टेनेबल डेवलपमेंट ठीक है ना, ये वर्ड आजकल सब शुरू करने सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब है कि इस तरह से ग्रोथ करो, इस तरह से प्रगति करो कि आपके आने वाली फ्यूचर की जनरेशन है, वो भी मिलने वाले जो ये लैंड एयर वाटर है फ्री एनवायरनमेंट है, उसको मजा ले सकें। तो अब औरतों को उनके हकों के बारे में पता चल गया है, बीमार लोगों को, बच्चों को, सबको अपने हक के बारे में पता चल गया है और लोग अपने Rights की डिमांड करने लग गए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो उसमें उन्होंने एग्जाम्पल कोट किए पॉप स्टार बॉब गेल्डॉफ गेल्डॉफ्स का। उन्होंने एक बार अफ्रीका उन्होंने एक बार टीवी पे इंटरव्यू देते हुए जोर से लोगों से गुहार की थी कि अफ्रीका के लोगों में, अफ्रीका की गरीबी हटाने के लिए प्लीज़ हेल्प मी, हम मिलके जो है अफ्रीकन लोगों की मदद करेंगे, जिसके अंदर लोगों ने भर भर के डोनेशन दिया था। इंडिया के केस में बाबा का ढाबा आप लोगों ने सुना हो तो बाबा के ढाबा केस के अंदर उन्होंने जो है हेल्प मांगे और बाबा के ढाबा को कितने पैसे आ गए, बीस पच्चीस लाख रुपए आ गए हेल्प कर, है ना। तो हमारे यहाँ पे ह्यूमन Rights का concept not even in the India, it's in the whole world, जहाँ पे लोग जो है अब ह्यूमन Rights को लेके आगे बढ़ रहे हैं, जिसमें कि इंसान के जीने का हक, खाने का हक, रहने का हक, सबके बारे में सोचा जा रहा है। इतना समझ में आया? समझ में आया? ठीक है। नेक्स्ट बॉक्स है कांत ऑन ह्यूमन डिग्निटी, किसी स्कूल में आएगा, किसी स्कूल के अंदर। तो हर चीज की या तो कीमत होती है या इज्जत होती है। कि अगर किसी चीज की कीमत लगा रहे हो तो उस कीमत के बदले आप कुछ भी रिप्लेस कर सकते हो, और अगर किसी चीज की आप कीमत ना लगा पाओ वो होती है सेल्फ रिस्पेक्ट। तो self respect is very important, much more than a price of a thing. That respect is very important, that dignity is very important. तो इंसान जो है, हर इंसान की अपनी एक डिग्निटी होती है, चाहे इंसान जो है, और डिग्निटी का बहुत वैल्यू है, एंड हर किसी को जो है मिनिमम डिग्निटी का हकदार है, हर किसी को जो है सेल्फ रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए, चाहे एक इंसान पढ़ा लिखा है या नहीं है, अमीर है, गरीब है, ताकतवर है या कमज़ोर है, झूठा है या सच्चा है, मॉरल है या इमोरल है, हर इंसान को कुछ ना कुछ सेल्फ रिस्पेक्ट हर इंसान में होती है, चाहे वो कितना ही ख़राब क्यों ना हो। और हमारी ड्यूटी है कि हम उसको रिस्पेक्ट के साथ ट्रीट करें। आपने भले ही कितना क्राइम करा हो, कुछ भी करा हो, पर आपकी इज-, आप इज्जत के हकदार हो। इज्जत के हकदार एज इन मैं तुम्हें जो हूँ बिल्कुल ही पैरों की जुत्ती बना के नहीं रखूंगी, ठीक है। हर किसी की रिस्पेक्ट होती है, चाहे वो किसने कितना ही गलत काम क्यों ना करा हो, कितना ही सही काम क्यों ना करा हो। तो ट्रीट का मतलब डिग्निटी से किसी को ट्रीट करने का मतलब है आप उनको मॉरली सही तरीके से ट्रीट करो। सामने वाले ने गलत करा तो इसका मतलब ये नहीं कि आप उसके साथ गलत करने निकल पड़ो। जस्ट because किसी ने मर्डर करा है, आप जाते साथ ही उसको चाकू मारने लग जाओ, नहीं, ठीक है। आप उसे डांट दो या कुछ भी है, बट आप उसके साथ बैंड नहीं बजा दोगे उस इंसान की, ठीक है। तो ये आइडिया बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप हर किसी को तमीज़ से बात करें, हर किसी का डिग्निटी के साथ बात करें, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट मेंटेन करते हुए बात करें। और इमानुअल कांत क्यों कहता है कि हमें डिग्निटी से बात करनी चाहिए? सबसे पहले आप दूसरों को वैसे ट्रीट कीजिए जैसा आप खुद दूसरों से ट्रीट होना चाहते हैं। अगर आप तू तू करके बात करेंगे तो सामने वाला आपको तू तू करके बात करेगा, आप आप करके बात करेंगे तो सामने वाला भी आपको आप करके ही रिप्लाई देगा। सेकंड, हमें जो है दूसरे को सिर्फ़ फ़ायदा उठाने के लिए ही मिलना नहीं चाहिए कि बस ये बंदा मेरे काम का है, इसलिए मैं इसको अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट में रखूँ या इससे बात करूँ, ये बात गलत है। ठीक है? तो सिर्फ़ अपने फ़ायदे के लिए किसी से बात मत करिए, अपने फ़ायदे के लिए ही किसी से रिश्ता मत बना के रखिए। सामने वाला इंसान है, कोई पेन नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, ठीक है? आप किसी को जैसे जानवर को या किसी चीज़ को यूज़ करते हैं, ऐसे आप इंसान को यूज़ नहीं कर सकते। आप सिर्फ़ इस इंसान के साथ इसलिए हैं क्योंकि वो आपके फ़ायदे का है, ये सही बात नहीं है। हर किसी की रिस्पेक्ट होती है, उस रिस्पेक्ट के साथ बात करिए। और हर इंसान इंसान है, यही अपने आप में बहुत बड़ी बात है, उसे इंसान समझ के ट्रीट करिए। यहाँ तक क्लियर हुआ? आज तो बहुत लंबे लंबे भाषण हो रहे हैं, है ना? नेक्स्ट क्लास में हम legal right and the state करेंगे, ठीक है?